जय हिंद, नमस्कार पेंशनर्स, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। Life Certificate जमा करने के बाद चिंताएँ बढ़ जाती है कि मेरा Life Certificate सक्सेसफुली जमा हुआ या नहीं। कभी स्पर्श में लॉगिन करके चेक करते हैं तो कभी जीवन प्रमाण की वेबसाइट पे, कभी स्पर्श की हेल्पलाइन पर पीसीडीए में कॉल करते हैं, लेकिन कहीं से पता नहीं चलता कि Life Certificate सक्सेसफुली सबमिट हुआ है या नहीं। तो आइए आज इस वीडियो में मैं आपको वो टेक्निक बता देता हूँ जिसके ज़रिए आप एक मिनट में अपने Life Certificate की फाइनल स्टेटस पता कर सकते हो कि आपका Life Certificate सक्सेसफुली सबमिट हो गया या फिर रिजेक्ट हो गया। सबसे पहले तो आप जैसे ही Life Certificate जमा करते हो आपको एसएमएस भी मिलता है और आपका जो Life Certificate है वो पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड भी होता है। जो एसएमएस आता है वो इस प्रकार होता है जिसमें आपकी प्रमाण आईडी दी होती है और साथ ही एक लिंक दिया हुआ रहता है जीवन प्रमाण की वेबसाइट के जरिए पीपीओ यूजर ऑब्लिक लॉगिन में जाके आप अपना Life Certificate डाउनलोड करके पता कर सकते हो कि आपका Life Certificate जमा हुआ है या नहीं। लेकिन वो मेथड थोड़ा सा लंबा है, उस प्रोसेस में समय लगता है और हर कोई पेंशनर नहीं कर सकता है। और जो Life Certificate प्रिंट होता है उसके ऊपर भी प्रमाण आईडी लिखी रहती है। तो अब मैं आपको वो प्रोसेस बताऊंगा जो आप विद इन वन मिनट में अपने मोबाइल के ज़रिए परफॉर्म कर सकते हो। इसके लिए सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करना है, अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है उमंग एप्लीकेशन। उमंग जब आप सर्च करेंगे तो उमंग एप्लीकेशन आपके सामने इस प्रकार दिखाई देगी, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एप्लीकेशन है। इसको आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लें। ये जल्द ही 10 से 15 सेकेंड में आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाएगी। अब जब आप उमंग एप्लीकेशन में लॉगिन कर लेंगे तो होम स्क्रीन पर ही आपको ऑप्शन दिखाई देगा जीवन प्रमाण और उसी के नीचे दिखाई देगा जनरेट Life Certificate. और दोनों यहाँ पे ऑप्शन दिखाई ना दे तो आपको उमंग में सर्च कर लेना है Life Certificate. Life Certificate इसको जब आप सर्च करेंगे तो सबसे टॉप में ही एक ऑप्शन आएगा व्यू Life Certificate, जीवन प्रमाण। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जब ये ओपन हो जाएगा तो डायरेक्ट आपसे आप प्रमाण आईडी डाल सकते हैं। इजी रहेगा आपके लिए प्रमाण आईडी, तो क्योंकि प्रमाण आईडी आपको एसएमएस के जरिए मिली है और Life Certificate के ऊपर प्रिंट भी है। यहाँ पे आप अपनी प्रमाण आईडी डालें।
प्रमाण आईडी डालने के बाद जनरेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करें तो जल्द ही एक ओटीपी आपके मोबाइल में आएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी यहाँ पे आ चुका है, उसको वहाँ से नोट करिए और यहाँ पे एंटर कर दीजिए। एंटर करने के बाद वैलिडेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करिए। क्लिक करते ही आपके सामने व्यू Life Certificate में फोटो आएगा, नीचे लिखा हुआ आएगा Success. बस आपको इतना ही देखना है, या रिजेक्ट और Success दो ऑप्शन आते हैं हमेशा। यदि आपका रिजेक्ट हुआ है तो रिजेक्ट लिखा हुआ आ जाएगा, इसका मतलब आपको Life Certificate दोबारा जमा करना है। और यदि आपका Success हो चुका है तो क्लियर लिखा हुआ आएगा Success. साथ ही आपकी प्रमाण आईडी, आपका नाम और रजिस्ट्रेशन की डेट, कि किस दिन आपने अपना Life Certificate जमा किया था वो तारीख यहाँ पे आएगी। अब आप चाहे तो यहाँ से इसी Life Certificate को आप डिजी लॉकर में भी अपलोड कर सकते हो और आप चाहो तो यहाँ से इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। तो हम Life Certificate की पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। सेव पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको अलो करना है। अलो करने के बाद पीडीएफ डाउनलोड हो चुकी है, इसको आप ओपन करके देख सकते हैं। ये रहा आपका Life Certificate. क्या इससे इजी आपको और कोई टेक्निक मिलेगी या प्रोसेस मिलेगा, इसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और सभी पेंशनर्स की जानकारी के लिए कि वो भी इस चिंता से मुक्त हो, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सबसे इजी स्टेप के ज़रिए सभी पेंशनर्स नवंबर महीने के दौरान जो अपना Life Certificate जमा कर रहे हैं वो उसकी स्थिति भी चेक कर लें। जैसे ही Success लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसके बाद निश्चिंत हो सकते हैं कि उनका Life Certificate जमा हो चुका है। इसके बाद आपकी पेंशन बंद करने वाला कोई नहीं। यदि अगला वाला करेगा भी, स्पर्श की कोई टेक्निकल खामियों की वजह से स्पर्श में अपडेट नहीं होता है तो वो स्पर्श की गलती होगी, आपकी नहीं। आप बाद में क्लेम कर सकते हो कि ये रहा मेरा Life Certificate, बिल्कुल Success लिखा हुआ आ रहा है। वो Success लिखा हुआ तभी आता है जब आपकी पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी और पेंशन सैंक्शनिंग एजेंसी आपके Life Certificate को एक्सेप्ट कर लेती है और आपके पीपीओ के साथ में अपडेट कर देती है। तो ये थी जानकारी Life Certificate की स्टेटस चेक करने की। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जय हिंद साथियों।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.